हेलो एवरिवन, वेलकम टू सुस्मा लाइप स्टाइल, आज हम जानेंगे तुलसी के पोदे की देखवाल कैसे करें, हर घर में तुलसी का पोदे मिल जाता है, इसकी भी बहुत बड़ी वज़े है, हिंदु धर में तुलसी को पूजने मानते हैं, और इसकी पूजा करते हैं सुबा साम तुलसी के पोदे में पानी दिया जाता है, अधी पक जलाया जाता है, लेकिन कभी-कभी तुलसी का पोदा सूखने लग जाता है, उसकी पत्या जड़ने लग जाती है, तो इसकी ग्रोथ बढ़ाने के लिए और इस समस्या से सुटकारा पाने के लिए, कुछ ट पानी का ध्यान रखना होगा तुलसी में जल चड़ाते हैं तो उसमें थोड़ा थोड़ा जल चड़ाएं ज्यादा जल देने से उसमें फंगस लग जाएगी और फोदा गलने लग जाएगा इसके वज़े से पत्या भी सूख जाएंगी तो इसमें थोड़ा थोड़ा पानी जालना चाहिए नमबर दो इसकी समय समय पर पिंचिंग करते रहना चाहिए जैसे उपर से अगर हम थोड़ा सा पिंचिंग करेंगे जो एक्स्ट्रा पत्या हैं उनको कट करते रहेंगे समय समय पर काटते रहें तो इससे पोदे की ग्रोथ बढ़ेगी और वो हरा भरा रहेग नमबर तीन पोदे में जो ये मंजरी आ जाती है ये इस तरह की इनको समय समय पर निकाल देना चाहिए ये हमारी मंजरी है इनको निकाल देना चाहिए अगर इनने नहीं अटाएंगे तो पोदे की ग्रोथ रुख जाएगी और वो सूखने लगेगा इनको हटाने से पोदे की लाइफ बढ़ती है और इसके साथ ही इसमें जो पीले पत्ते आ गई है इनको हटाते रहें इनको समय समय पर हटाते रहें तूलसी का पोदा पूजने तो होता ही है साथ के साथ ओस्दियों से भरा होता है इसका योज हम लोग चाए में काड़े में करते हैं और अब शरीर को कई बिमारियों से यह बचाता है तो इसकी देखवाल अच्छे से करें और इसे हरा भरा बनाए रखें और नेक्स टैप आता है खाद का तूलसी में गोबर की खाद अच्छी होती है सबसे बैच रहती है लेकिन इसमें गीली खाद कभी नहीं डालने चाहिए गोबर को सुखा कर उसका पाउडर बनाकर फिर उसमें डालें गीली खाद डालेंगे तो उसे पोधा गल जाएगा उसी जड़ों में फंगश लग जाएगी नेक्स टैप में कभी-कभी पोधे में कीडे लग जाते हैं उसे कीडे से बचाने के लिए नीम के पानी का यूज करते हैं नीम के पत्तों को उबाल कर ठंड़ा कर लें रहेगा तुल्सी के पोदे की कोई नुकसान नहीं है फाइदे ही है यह ओज्दियों से भरा रहता है तो जादे से जादा तूल्सी लगाएं और अपने पोदे की देखवाल करें उसे हरा बना बनाई रखें नमस्कार दूस्तों